हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। तो दोस्तों, आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे जिसे दांत खाज खुजली, जो कि एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा होती है ये समस्या नॉर्मली। और आप देख सकते हैं कि जो प्यू प्यूबिकल एरिया है, आर्म्स जो आर्म्स जो होती है, बगलें जो होती है हाथों की, और जो जांघों के पास वाला एरिया है, वहाँ पे बहुत कॉमनली ये गर्मियों में, सर्दियों में हुआ करता है। तो ये जैसा कि एक इमेज में दिखाया हुआ है, इस तरह से काफ़ी खुजली यहाँ चलती है, मीठी खुजली टाइप की यहाँ चलती है। तो ये सब चीज़ें, दांत खाज खुजली, ये तीनों चीज़ें बिल्कुल अलग है और तीनों ही चीज़ों को अलग तरीके से समझाया जाएगा कि तीनों में क्या अंतर है। तो वीडियो के साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। तो दोस्तों, इसे बोलते हैं fungal infection. फंगल फंगल एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म की कैटेगरी होती है। जिस तरह से माइक्रो ऑर्गेनिज्म को पांच कैटेगरियों में कॉमनली रखा जाता है। वायरस, जो कि अभी प्रेजेंट में चल रहा है कोरोना वायरस, बैक्टीरिया, माइकोबैक्टीरिया में काफ़ी तरह के बैक्टीरिया होते हैं। इसी तरह से वायरस के बाद बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के बाद में एक आती है कैटेगरी फंगस। तो यही वो फंगस है जो कि जनरली वाइट कलर की, सफ़ेद कलर की एक fafundi के रूप में भी आपको घरों में जब कोई चीज़ें सड़ जाती है, ब्रेड सड़ जाती है, उनके ऊपर एक fafundi के रूप में देखने को मिलेगी। ये एक जो मशरूम होता है वो भी एक फंगस का एग्जाम्पल है। जो मशरूम हम घर में खाया करते हैं वाइट कलर का, वो भी एक फंगस का ही एग्जाम्पल है। यानी कि जो ये फंगस है वो एक तरह की fafundi आप इसे समझ सकते हैं। ये नमी में ज़्यादा पैदा होती है, जहाँ नमी होती है वातावरण में, जहाँ मौसम में मॉइस्चर होता है, उस मौसम में ये ज़्यादा पैदा होती है। इसीलिए ये जो पहाड़ी वाले क्षेत्र होते हैं वहाँ फंगस की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, जो नमी वाले क्षेत्र होते हैं वहाँ फंगस की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। और अभी प्रेजेंट में एक जो चल रहा है mucormycosis mucormycosis black fungus, ये भी एक फंगस ही है। फंगस की काफ़ी सारी कैटेगरीज होती है, काफ़ी सारे टाइप्स होते हैं फंगस के। ब्लैक, वाइट, इस तरह वाइट फंगस कॉमन होता है। वाइट फंगस में भी काफ़ी काफ़ी सारे टाइप्स होते हैं। तो फंगस, बैक्टीरिया, वायरस, इसी तरह से एक कैटेगरी होती है हेलमिन्थ्स। और तो इन सब के बारे में, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में एक अलग से डिस्कशन करेंगे। तो अभी हम देखते हैं आज एक फंगस। तो फंगस कॉमनली कॉज करता है दांत खाज खुजली।
तो ये जो दाद वर्ड है, ये दाद वर्ड स्पेशली फंगस के लिए ही होता है। खाज और खुजली दोनों चीज़ें अलग है इनमें से। तो सबसे कॉमन एक दाद की पहचान होती है कि एक राउंड शेप में होता है। राउंड शेप में आप देख सकते हैं यहाँ पे वाइट कलर का, वाइट कलर का यहाँ पे जो एक बीच बीच में लाइनिंग्स आ रही है, तो ये पहचान है फंगस की कि इसने एक अपना एक राउंड शेप में कॉलोनी बनाई हुई है और वाइट कलर का यहाँ पे इसने बनाया हुआ है। तो fungus generally commonly white colour की एक लेयर साथ में बना के चलता है। रेड के ऊपर वाइट कलर का फंगस की कॉलोनियाँ बनी रहती है। ये देख सकते हैं पूरी बॉडी में भी इस तरह से फैल जाया जा करता है। यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो सकता है कि जब ये किसी एक जगह पर इस तरह से गोलाई लिए हो किसी एक स्पॉट पे, तो डायरेक्टली पहचाना जा सकता है ये दाद है। लेकिन यहाँ जब ये बहुत ज़्यादा फैल चुका हो तो यहाँ इसको डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे? यहाँ उसको अलग करने के लिए यदि पेशेंट, यदि मरीज के खुजली ही है, केवल खुजली, लेकिन यदि पेशेंट मरीज बोलता है कि खुजली होती है और आग लगती है, मतलब बर्निंग सेंसेशन उसे फील होता है, जैसे जलती है वो खुजली, तो यहाँ पे ये दाद नहीं herpes भी हो सकता है, ठीक है। और यदि खुजली केवल वहीं उसी जगह पर है जिस जगह पर दाद बना हुआ, दाद का निशान बना हुआ है वहीं पर है, तो ये दाद हो सकता है। लेकिन यदि खुजली ऐसी जगहों पर भी है जहाँ पर दाद का निशान नहीं है, जैसे कि हाथों की उंगलियों पर या पैरों पे या शरीर में जहाँ पर दाद का निशान नहीं है लेकिन छोटे-छोटे निशान, छोटे-छोटे दाने उभरे हुए हैं, तो वो दाद, यदि दाद वहाँ दिख रहा है तो दाद भी है और दाद के साथ में इसके बीच भी प्रेजेंट हो सकता है या फिर और कोई बैक्टीरियल INFECTION भी प्रेजेंट हो सकता है। तो इस तरह से यहाँ थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो सकता है। तो इसको अलग करने के लिए हमेशा दाद को कैसे पकड़ेंगे, fungal infection को, सिर्फ एक जो वो गोलाई वाला निशान लिया होता है उसी से हम उसको पकड़ सकते हैं। और वो गोलाई वाला जो निशान है वो काफ़ी थोड़ा सा फैल भी जाता है, जैसे कि ये यहाँ, ये यहाँ बैक्टीरियल INFECTION और fungal infection दोनों में कंफ्यूज कर रहा है, क्योंकि यहाँ एक गोलाई वाला चकत्ता भी बना हुआ है और साथ में स्पॉट्स जो दाने दाने हैं वो भी बने हुए हैं। तो यहाँ हम फंगल प्लस बैक्टीरियल दोनों मिक्स ट्रीटमेंट प्रोवाइड कर सकते हैं। अब ये देखिए, जैसे यहाँ एक रेड स्पॉट जो गोला बना हुआ था वो नहीं बना हुआ, लेकिन चारों तरफ एक पूरा फंगल की कॉलोनी फैल गई है, ठीक है। तो ये भी fungal infection का ही टाइप है। ये सबसे कॉमन प्लेस होता है fungal infection का। देखिए पूरा तो दोस्तों ये थी बॉडी पे होने वाला fungal infection, स्किन पे होने वाला इन्फेक्शन, मतलब स्किन के जो कॉमन प्लेसेस होते हैं, जैसे कि जो अपना जांघ वाला एरिया होता है, ये जो प्यूबिकल एरिया होता है, ये सबसे कॉमन प्लेस होता है fungal infection के लिए, क्योंकि यहाँ मॉइस्चर ज़्यादा होता है, नमी ज़्यादा होती है हर समय, तो इसलिए यहाँ पर जनरली सबसे ज़्यादा फंगस या दाद होते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, fungal infection जो दूसरा होता है उंगलियों पे, नाखूनों में। नाखूनों में आप देख सकते हैं, जैसे ये नाखून में यहाँ वाइट कलर का बन गया है नाखून, और ये नाखून धीरे धीरे जो फंगस है वो इस नाखून को धीरे धीरे खाना शुरू करती है और नाखून धीरे धीरे आधा होता जाता है। ठीक है, ये देखिए यहाँ नाखून पूरा ये फंगस ने खाया हुआ है। धीरे धीरे ये महीनों, दो महीने, छः महीने, साल भर इस तरह से धीरे धीरे ये नाखून को ख़त्म करती है। ये देखिए fungal infection सबसे ज़्यादा नाखूनों में इस तरह से देखने को मिलेगा। अब नाखूनों के अलावा जो पैरों की उंगलियां होती हैं वहाँ पर भी हम जिसे आम भाषा में बोलते हैं खार, खार बन जाना, तो बीच बीच में उंगलियों के बीच में फट जाता है। कभी-कभी पानी में हम ज़्यादा खेल रहते हैं तो उस कंडीशन में फट जाता है, वहाँ भी fungal infection बनना शुरू हो जाता है। अब इसके अलावा जो बालों में बालों में जो इन्फेक्शन होता है वो भी वाइट कलर का जो डेंड्रफ होता है वो भी एक fungal infection का ही एग्जाम्पल है, जो कि धीरे धीरे बालों को, बालों की जड़ों को कमज़ोर करता है और टूट टुटवाता है। इसीलिए हम जो शैम्पू यूज़ करते हैं एंटी डैंड्रफ, तो उसके अंदर भी एंटी फंगल केमिकल्स आते हैं, इसीलिए वो एंटी डैंड्रफ होता है, क्योंकि वो जो फंगल को ख़त्म करता है। तो ये देखिए बालों में जब बहुत ज़्यादा हो चुका है तो इस तरह से होने लग गया है। लेकिन यदि छोटा-छोटा डैंड्रफ भी वहाँ बन रहा है, रूसी जिसे बोलते हैं हम भाषा में डैंड्रफ, तो वो भी एक fungal infection की ही पहचान है। ये देखिए इस तरह से बालों में। तो ये था दोस्तों फंगल इन्फेक्शंस की कॉमन टाइप। इसके अलावा फंगल इन्फेक्शंस बहुत सीवियर भी होते हैं किसी किसी केस में, और जैसे कि अभी एक जो ब्लैक फंगस चल रहा है काफ़ी सीरियस है, तो वहाँ पे आईवी इंजेक्शन की ज़रूरत पड़ती है और कुछ टैबलेट हैवी हैवी जो एंटी फंगल्स होते हैं उनकी ज़रूरत पड़ती है। लेकिन ये जो कॉमन फंगल्स होते हैं इनको कैसे हम अपने स्वास्थ्य केंद्र पर ठीक करें या अपने घर पर कैसे इसको हम ठीक कर सकते हैं, तो आगे बढ़ते हैं। पहचान, यहाँ हमने इसको fungal infection क्या है, fungal infection की पहचान के चिन्ह क्या है, लक्षण क्या है, कैसे उसे पहचानें, ये हमने बताया। साथ में एक चीज़ और बताना चाहेंगे कि दाद, खाज, खुजली तीनों चीज़ों को, तीनों चीज़ें अलग है। दाद fungal infection है, खाज और जो खुजली है वो वहाँ पर एक scabies INFECTION होता है, जिसमें कि शरीर पर, शरीर के जो बाल होते हैं उनमें जुएँ लग जाती है, जुएँ माइट्स, उसमें छोटी छोटी नन्ही नन्ही नहीं दिखने वाली जुएँ लग जाती है, उन्हें scabies बोलते हैं। उसका ट्रीटमेंट, उसका आ, उसको समझने की एक सिस्टम अलग है। और इसके अलावा जो खुजली होती है वो scabies से भी होती है, और इसके अलावा खुजली scabies के अलावा बैक्टीरियल INFECTION, कोई बैक्टीरिया प्रेजेंट है बॉडी पर, उससे भी हो सकती है। तो जनरली ये चीज़ें होती एक साथ ही है और कंफ्यूज करती है, इसीलिए ज़्यादातर जो ट्रीटमेंट मॉडलिटीज़ आती है वो मिक्स आती है। जैसे कि यहाँ एक मिक्स वाली ट्यूब का एग्जांपल आप देखें, dermiford एग्जांपल जैसे हमने लिया, इसमें आप देखें ketoconazole एंटीफंगल मिक्स आ गया, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर एंटीबैक्टीरियल भी आ गए, जो बचे कुचे कंटेंट्स हैं उनमें से कंटेंट्स एंटीबैक्टीरियल है, क्योंकि fungal infection और बैक्टीरियल INFECTION दोनों कंफ्यूज करते हैं और दोनों मिक्स में होते हैं। तो काफ़ी मिक्स मेडिसिन आती है जो कि फंगल इन्फेक्शंस को अच्छा ट्रीट कर सकती है। अब देखिए ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो anti fungal creams, anti fungal tablets, anti fungal साबुन, सोप, एंटी फंगल पाउडर और एंटी फंगल लोशंस, तो इस तरह की काफ़ी सारी चीज़ें अवेलेबल होती है। इवन सीवियर केसेस के लिए एंटी फंगल इंजेक्शंस भी अवेलेबल होते हैं। तो एंटी फंगल को पहचानने के लिए कि क्या ये एंटी फंगल क्रीम या टैबलेट है, उसकी एक पहचान है कि यहाँ पे लास्ट में जोल वर्ड होता है, Z O L E zole, ketoconazole, miconazole, itracanazole, सब में एक जोल वर्ड होता है, ठीक है। लेकिन सारी जोल वर्ड वाली एंटी फंगल नहीं होती है। जैसे कि मेट्रोनिडाजोल एक एंटीबैक्टीरियल है, एक एंटीबायोटिक है, जबकि यहाँ ये थोड़ा सा जोल के साथ कंफ्यूज कर सकती है। तो हर जोल वर्ड वाली एंटी फंगल नहीं हुआ करती है, लेकिन ज़्यादातर 90% केसेस में जोल जो शब्द लिया है लास्ट में वो एंटी फंगल वेराइटी को लिया होता है। तो एंटी फंगल क्रीम हम उस जगह पर लगा सकते हैं जहाँ पर दाद का निशान है। एंटी फंगल क्रीम को दाद के निशान के चारों तरफ थोड़ा सा ज़्यादा लगाए, ठीक है। और जब दाद ख़त्म हो जाए, जब वो fungal infection ख़त्म हो जाए, तो उसके बाद में भी तीन चार दिन तक उसको लगाते रहे, क्योंकि वो दिखता नहीं है लेकिन वो प्रेजेंट होता है वहाँ पर। तो इस तरह से ये जड़ से ख़त्म होगा और बार बार नहीं आएगा। तो सबसे पहले हम एंटी फंगल क्रीम को ही यूज करने के लिए दे सकते हैं या घर में यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें टैबलेट, यदि INFECTION छोटा है तो वहाँ टैबलेट की आवश्यकता नहीं है। ये सबसे कॉमन itch guard अवेलेबल होता है मार्केट में, इसमें एंटी फंगल, ये एंटी फंगल क्रीम है।
lulicanazole एक एंटी फंगल क्रीम है, लेकिन ये बहुत सी मॉडरेट केस में यूज में आती है, जबकि fungal infection नहीं सुधर रहा होता है उस केस में आती है ये। Clotrimazole anti fungal cream clear लिखा हुआ है, तो ये भी ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, अच्छा यूज है इसका भी, ये भी यूज कर सकते हैं। dermiford, इसमें ketoconazole है और साथ में एंटीबैक्टीरियल भी है। यदि कंफ्यूजन हो फंगल और बैक्टीरिया में तो मिक्स वाली इस तरह की क्रीम्स प्रोवाइड कर सकते हैं। अब ketoconazole वन परसेंट का ये सोप भी मार्केट में आते हैं, इस तरह के काफ़ी सोप आते हैं एंटी फंगल बाज़ार में, जहाँ पर पूरी बॉडी में हो ITCHing, क्रीम इतना सारा नहीं लग सकता हो तो साबुन का रेगुलरली इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह से itracanazole डस्टिंग पाउडर, ये भी पाउडर भी आता है बाज़ार में। जैसे कि जो गर्मियों में घमौरियाँ हो जाया करती है वो भी एक फंगस ही है, फंगस और बैक, वो एक फंगस नहीं है, वो एक बैक्टीरिया और कभी-कभी उसमें फंगस भी मिक्स होता है, तो वहाँ पर भी हम इस पाउडर को यूज कर सकते हैं। साथ में यदि अच्छा यूज, अच्छा रिजल्ट हमें चाहिए, जैसे क्रीम हमने लगाया दो तीन घंटे के बाद क्रीम फट जाता है, तो वहाँ पर फिर बीच-बीच में पाउडर भी लगा सकते हैं, या फिर बॉडी में बहुत ज़्यादा फैला हुआ है तो भी पाउडर वहाँ लगा सकते हैं। तो इस तरह से ये देखिए, अब बात करते हैं, ये तो थे टॉपिकल केमिकल्स और पाउडर्स और साबुन। इसके अलावा अब बात करते हैं मेडिसिन्स की। तो मेडिसिन्स सबसे कॉमन फर्स्ट मेडिसिन आती है flucanazole डेढ़ सौ एम जी की। flucanazole डेढ़ सौ एम जी की जो टैबलेट आती है इस तरह की, इसका एक, एक एग्जाम्पल है ये flucanazole टैबलेट का। तो ये जो टैबलेट है ये सात सात दिन में पेशेंट ले सकते हैं। जैसे कि एक जो नाखूनों वाला ITCHing बताया था, तो नाखून वाले ITCHing में जो fungal infection हो जाया करता है वहाँ पे वो लंबे टाइम तक लेने की उन्हें ज़रूरत होती है, दो महीने, तीन महीने, चार महीने, जब तक कि वो ITCHing पूरी तरह से ख़त्म नहीं हो जाए। तो सात सात दिन में ये पेशेंट के weekly once once in a weekly चला सकते हैं, चल सकती है। इसके अलावा जब यदि दाद क्रीम से नहीं हट रहा है तो साथ में इस टैबलेट को सात सात दिन के लिए चला सकते हैं, और जब ITCHing ख़त्म हो जाए तो उसके बाद में एक टैबलेट बढ़ा के दे सकते हैं। अब देखिए साथ में जो एग्जाम्पल्स आते हैं, clotrimazole, econazole, miconazole, terbinafine, ketoconazole, amphotericin, ये सब एंटी फंगल वेराइटी है। कुछ टॉपिकल्स है, कुछ इसमें से मेडिसिन्स है, ठीक है। तो जो मेडिसिन्स है, जो टैबलेट्स है, flucanazole और क्लोट्रीमाजोल, itracanazole, ये बहुत कॉमन है। तो ये यदि flucanazole से ITCHing नहीं ट्रीट हो रहा है तो और आगे बढ़ सकते हैं itracanazole पर। और, और भी काफ़ी सारे एंटी फंगल्स अवेलेबल होते हैं मार्केट में, तो हम उन पे भी जा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी फंगस INFECTION के बारे में जानकारी। दाद खाज खुजली में कैसे हम डिफरेंस करें और कैसे उसको हम पहचानें, तो नेक्स्ट वीडियोस में आगे देखेंगे नेक्स्ट बीमारी। तो दोस्तों यदि कोई कमेंट में सेक्शन में आपका कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए, बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिए, जिससे हमारी आने वाली वीडियो का आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you friends.